अंकिता भंडारी मडर केस में SDRF की टीम ने शक्ती नहर में चिल्ला पावर हाउस के पास अंकिता भंडारी का शव बरामत कर लिया है अंकिता के पिता और भाई ने शव अंकिता का ही होने की पुष्टी की है दर्दना खटना को लेकर सीम धामी ने अंकिता भंटारी की मौत पर दुख़ जताया है उन्होंने कहा कि ये घटना बहुत ही दुख़द है उनका मन काफी व्यथित है सीम धामी ने कहा कि उन्होंने सभी आरुप्यों के खिलाब सक्त से सक्त कारवाई के लिए दियाईजी पी रिनुका दीवी के नेतरत में एक SIT का गठन किया है सीम धामी ने कहा कि चाहे कोई भी हो इस मामले में कोई भी अपराधी बक्षा नहीं जाएगा इसके साथी मुख्यमत्री पुशकर सिंग धामी ने प्रदेश भर में अवैद रूप से चल रहे रिजॉर्ट पर कारवाई करने के आदेश दिये है इसके लिए जिलाधीकारियों को निर्देशित भी किया है सीम ने कहा कि अभी तो सिर्फ रिजॉर्ट पर कारवाई हुई है आगे और भी कारवाई होगी जानकारी मिल रही है कि इस शेत्र में दरजनों इस तरहा के रिजॉर्ट बने हुए हैं अब सभी अवैट रिजॉर्ट पर कारवाई की जाएगी M.K.N. News की Death Support बहुत दुखत गटना है और इस गटना से जहां मन बहुत बेचित है अंकिता बेटी का पार्थी शरीर खुल लिया गया है मिल गया है और सभी दोस्यों के खिलाब सक्त से सक्त कारवाई हो इसको लेकर हमने डियाजी पी रिडू का देवी के नितुत में एक S.I.T. का गठन किया है जो पूरे मामले की तह तक जाएगी उसकी जाँच करेगी और अपरादियों को सजा दिलाने का काम करेगी चाहें कोई भी हो अपरादी इसमें बक्सा नहीं जाएगी